आदरणीय भाइयों एवं बहनों, shanasha की कहानियों में आपका स्वागत है। आज मैं आपको 116वां संस्करण सुनाने जा रहा हूँ। कहानी में कुछ रिश्तों के महत्व पर प्रकाश डालने का प्रयास भर कर रहा हूँ। आगे, भरतपुर में रंजीत नगर कॉलोनी में बुज़ुर्ग पति पत्नी, साथ में उनका इकलौता पुत्र श्याम नंदन अपनी बहू रजनी के साथ रहता था। बहू स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया में बड़े ओहदे पर कार्यरत थी। बेटा थोक का व्यापारी था। सास अनसुईया बड़ी धार्मिक प्रवृत्ति वाली थी। प्रातः जल्दी उठकर नहा धोकर सबको चाय पिला मंदिर को रवाना हो जाती थी। बेटा श्याम नंदन भी चाय नाश्ता कर अपनी दुकान पर चला जाता था, लेकिन माता पिता के चरण स्पर्श करना कभी नहीं भूलता था। पिछले कुछ दिनों से बहू जब जल्दी जल्दी घर का काम निपटा कर बैंक जाने को निकलती, उसी वक्त ससुर उसे आवाज़ देते और कहते, बेटी जरा मेरा चश्मा ढूंढ कर शीशे साफ कर मुझे देती जाना। यह क्रम रोज ही ऑफिस के लिए निकलते वक्त बहू के साथ होता था। काम के दबाव तथा बैंक जाते देर होने के कारण कभी कभी बहू मनी मन नाराज़ होती, लेकिन फिर भी ससुर को कुछ नहीं कह पाती थी। ससुर की इस आदत बाबत बहू ने अपने पति के साथ भी शेयर किया। पिता के इस व्यवहार से पति को भी बड़ा अटपटा लगा, लेकिन उसने भी वृद्ध पिता से कुछ नहीं कहा। आखिर पति ने पत्नी रजनी को राय दी कि तुम पिताजी का चश्मा ढूंढकर साफ करके उनके टेबल पर पहले ही रख दिया करो, फिर तुम्हारी समस्या खुद ब खुद समाप्त हो जाएगी। बस अगले दिन बहू ने ऐसा ही किया, लेकिन फिर भी उस दिन वही बात, ऑफिस के लिए निकलने से ठीक पहले ससुर ने अपनी बहू को बुलाकर उसे चश्मा ढूंढकर लाने व साफ करने देने को कहा। अब तो बहू बेहद नाराज हो गई, लेकिन चुपचाप ससुर के आदेश का पालन किया। लेकिन ससुर भी बहू की ऑफिस जाते समय आवाज़ देना नहीं छोड़ पाई। अब बहू भी कुछ बदल चुकी थी, ससुर के आदेश की इग्नोर करने लगी। ससुर के वो कुछ बोलने पर वह कुछ जवाब नहीं देती थी और खामोशी से अपने कार्यकलापों में व्यस्त रहती।
समय गुजरता रहा, बेचारे बुज़ुर्ग पिता भी गुजर गए। छुट्टी का दिन था, सास रोज़ाना की तरह मंदिर गई हुई थी। अचानक बहू के मन में घर की सफ़ाई के विचार आया। अब वो घर की सफ़ाई कर रही थी कि सफ़ाई के वक्त दिवंगत ससुर की डायरी उसके हाथ लग गई। डायरी के पन्ने पन्ने पर लिखा था, आज दिनांक सत्रह अगस्त 2020 आज के इस व्यस्त जीवन में बेहद तनाव व संघर्ष में दिनचर्या के साथ घर से निकलते वक्त बच्चे अक्सर बड़ों का आशीर्वाद देना भूल जाते हैं, जबकि मुश्किल वक्त में उनके लिए यही आशीर्वाद सुरक्षा कवच का काम करता है। बस इसीलिए जब मेरी बहू चश्मा ढूंढकर साफ करके मुझे देने को झुकती है तो मैं मन ही मन अपना हाथ बहू के सिर पर रख देता हूँ। यद्यपि मेरा आशीर्वाद सदैव बच्चों के साथ है। डायरी पढ़कर अफसर बहू फूट फूट कर रोने लगी। आज उसके ससुर को गुजरे ठीक एक वर्ष से ज़्यादा समय बीत चुका है, लेकिन फिर भी वो नित्य घर से बाहर निकलते समय चश्मा साफ कर उनके टेबल पर रख दिया करती है, उनके अध्यक्ष आशीष की लालसा में। बंधुओं, जीवन में हम रिश्तों का महत्व तब तक सही मायने में महसूस नहीं करते जब तक वह व्यक्ति हमारी ज़िंदगी से सदा के लिए ओझल नहीं हो जाते। भाइयों, मेरी कहानी कैसी लगी? कृपया कमेंट दें व फॉलो भी करें। धन्यवाद।